साथियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का। Udit Sir आप सभी का स्वागत करते हैं और आज आपके सामने इस में हम चर्चा करेंगे अपने स्पेशल टॉपिक के रिगार्डिंग जो Payment Bank और Small Finance Bank के बारे में हम लोग बातचीत करेंगे, डिस्कस करेंगे और कई बार एग्जाम्स में इससे संबंधित क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो बढ़ते हैं अपने सेशन की तरफ। I hope आप सभी लोग हमारे सेशन को एंजॉय कर रहे होंगे और अपने बैंकिंग अवेयरनेस के स्पेसिफिक नॉलेज को गेन कर रहे होंगे। एंड uh, देखते हैं क्लास इसमें जो इम्पोर्टेंस है Payment Bank और Small Finance Bank के अंतर्गत। तो सबसे पहले ये जो बैंक्स हैं, यानी कि जो Payment Bank हैं एंड Small Finance Bank हैं, इनकी क्यों ज़रूरत पड़ी ये भी जानना ज़रूरी है। इनका क्या ऑब्जेक्टिव रहा जा करके, एटलीस्ट भारत में इन बैंकों को क्यों लाया गया। पहले भी तो भारत में बैंकिंग फैसिलिटी चल रही थी, लेकिन इनको लाने का मकसद बहुत ही इंपॉर्टेंट रहा और कहीं ना कहीं इन बैंकों के आने की वजह से आज के समय में लोगों को यूजुअली बैंकिंग की फैसिलिटीज़ मिल रही है। तो इन बैंकों को लाने का जो उद्देश्य था वो बहुत ही स्पेसिफिक था। तो देखते हैं कैसे क्या इसका शुरुआत हुई थी, क्या बैंकिंग में जो Payment Bank और Small Finance Bank है इनका इम्पोर्टेंस। तो इनकी ऑब्जेक्टिव की अगर हम बात करेंगे, क्या इनका ऑब्जेक्टिव था, क्या इनका उद्देश्य रहा जा करके, तो सबसे पहले समझते हैं कि क्या भारत में जो ऑल पीपल्स, यानी कि क्या लोगों के पास all peoples have a bank account, does the all people have bank account, क्या सभी लोगों के पास बैंक अकाउंट्स हैं? आज के समय में ये है कि भारत में most of the peoples have a bank account, but आज से अगर हम 12-15 साल पहले की बात करते हैं तो भारत में इतना ईजी नहीं था लोगों के पास बैंकिंग फैसिलिटीज़ को पाना। तो इसका जो ऑब्जेक्टिव रहा जाकर, इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो भारत में किसी खास मकसद से इन बैंकों का उद्भव हुआ था, जिसमें से प्रमोट किया गया था to Financial Inclusion, Financial Inclusion. सबसे महत्वपूर्ण बात आपके सामने मैंने रिप्रेजेंट कर दी to promote the Financial Inclusion. मतलब ये क्लास की इसको बोला जाएगा वित्तीय समावेशन, वित्तीय समावेशन, यानी भारत में जो वित्तीय समावेशन है इसको प्रमोट करने के लिए इन बैंकों का कॉन्सेप्ट लाया गया था।
और आपको ये थोड़ा सा मैं इन बैंक के वास्ते, इन बैंकों की डिस्कशन के वास्ते मैं आपको थोड़ा सा वित्तीय समावेशन की तरफ भी ले जाना चाहूँगा कि क्या होता है एटलीस्ट ये Financial Inclusion, क्या होता है ये Financial Inclusion, ये जानने की कोशिश करेंगे। एक्चुअली Financial Inclusion का मतलब ये होता है कि भारत जो भी लोग हैं, each people have a bank account, सभी के पास बच्चों हो bank account and banking facility, banking facility या इसको सर्विस तो ऑलमोस्ट कहा ही जाता है कि बैंकिंग फैसिलिटी या फिर सर्विस हो, they got easily, they got easily. अब इजीली तरीके से बैंकिंग फैसिलिटी तो मिल जाए, that's okay, but is there any cost? तो बात यहाँ पे एक ही, got easily banking facility with nil cost, मतलब नॉमिनल कॉस्ट कह सकते हैं, नील कॉस्ट कह सकते हैं, कॉस्ट या फिर नॉमिनल कॉस्ट। It mean कि सभी लोगों के पास बैंक अकाउंट्स हो, each people have a bank account, they got the banking facility with the endless service at the nominal cost. It mean यहाँ पे Financial Inclusion का मतलब यही हो जाएगा कि वित्तीय समावेशन एक ऐसी प्रक्रिया कहलाएगी जिसमें सभी के पास बैंक अकाउंट्स हो और आसानी से भारत का हर नागरिक बैंकिंग फैसिलिटी को एक्सेस कर सके। यही इसका मुख्य उद्देश्य होता है वित्तीय समावेशन के लिए। तो Small Finance Bank और Payment Bank से पहले हम आपको थोड़ा सा वित्तीय समावेशन से कनेक्ट करना चाह रहे हैं। एक्चुअली ये जो वित्तीय समावेशन होता है इसके रिगार्डिंग भारत में बहुत समय से इसके बारे में चर्चा की गई थी। अगर मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहूँगा कि वर्ष 2005 की बात है, भारत में एक कमेटी बनाई गई थी जिसका नाम था H R Khan committee. H R Khan committee, actually H R Khan was the deputy governor on that time, यानी कि भारत में रिजर्व बैंक ऑफ India के ये डेप्यूटी गवर्नर साहब थे और इन्होंने ऐसा रिकमेंडेशन किया कि भाई वित्तीय समावेशन का होना बहुत जरूरी है। Without Financial Inclusion the people can not do, can not the growing in the country. तो एच आर खान कमेटी के रिगार्डिंग इस Financial Inclusion का यानी कि वित्तीय समावेशन का रिकमेंडेशन किया गया था। फाइनेंशियल जो इंक्लूजन है, वित्तीय समावेशन है, Financial Inclusion है, इसको स्टार्ट किया गया था। और मैं आपको ये बता दूं क्लास की 2006 में doctor C Rangarajan, doctor C Rangarajan committee, doctor C Rangarajan committee के अंतर्गत लेटर इसको फिलहाल बाद में it was promote.
मतलब बाद में यानी कि 2006 में फिर डॉक्टर सी रंगराजन साहब जी ने, की बहुत ही वेटरन पर्सन है, he was a he was a deputy he was the governor in the Reserve Bank of India, ये आरबीआई के गवर्नर साहब भी रह चुके, and he was a reformer in the banking sector. ये भारत में बैंकिंग सेक्टर के बहुत बड़े रिफॉर्मर भी हैं। तो 2006 में डॉक्टर सी रंगराजन कमेटी के अंतर्गत ही समावेशन को और आगे प्रमोट किया गया। जब इसको प्रमोट किया गया तो इसके रिगार्डिंग भारत में अगर मैं 2008 की बात करता हूँ, 2008 की बात करता हूँ, उस टाइम पर जीरो बैलेंस अकाउंट को लेकर के आया गया था कि भारत में जीरो बैलेंस अकाउंट को फोकस किया गया था, जीरो बैलेंस अकाउंट को फोकस किया गया था। इसी को फिर 2010 में इसी का नाम नो फ्रिल अकाउंट बोला गया, यानी कि भाई किसी भी व्यक्ति के पास बैंकिंग फैसिलिटी हो, चाहे भले उसके पास पैसे ना हो, लेकिन वो बैंक में अकाउंट ओपन करके कहीं ना कहीं सरकार के द्वारा या फिर स्कॉलरशिप हुआ या और भी तमाम सारी ऐसी वित्त के संबंध की सेवाएँ वो अपने बैंक से ले सकता है। 2010 में इसका नाम नो फ्रिल अकाउंट कर दिया गया। इसी प्रकार से 2000 अगर हम 11 की बात करेंगे तो इसमें स्वावलंबन लंबन स्कीम को लाया गया, यानी कि इसमें एक स्कीम जारी की गई थी। एक्चुअली अगर हम स्वावलंबन की बात करते हैं तो इंश्योरेंस बिलोंग करता था उस टाइम पर, लेकिन इसी टाइम पर बैंकिंग के सेक्टर में स्वाभिमान स्कीम को मेंशन किया गया है। स्वाभिमान स्कीम, हाँ, स्वाभिमान स्कीम में भी कहने की भारत में बैंकिंग सेक्टर को प्रमोट किया गया, भारत में जो Financial Inclusion है इसको प्रमोट किया गया। वर्ष 2012 में क्लास क्या हुआ था कि सितंबर मंथ का समय था, जिसमें से भारत में सबसे पहली बार B S B D A यानी कि basic saving bank deposit account, basic savings bank deposit account, यानी कि इसमें एक प्रकार से एक ऐसा बेसिक खाता जो मूलभूत खाता था, बचत को प्रमोट करने के लिए एक अकाउंट यानी कि basic saving bank deposit account को इंट्रोड्यूस किया गया था, जिसका नाम क्लास था बी एस डी ए। ऐसे करके भारत में निरंतर तरीके से एक वित्तीय समावेशन की मुहिम को आगे बढ़ाया गया। एक्चुअली इसमें क्या होता है कि कोई भी पर्सन को रिस्ट्रिक्टिवली यानी कि कहीं ना कहीं रिस्ट्रिक्शंस होगा, लिमिट्स होगी कि वो अपने बैंकिंग सर्विस को अवेल कर सके इस B S B D accounts में। इसमें ऐसा होता है कि क्लास में एक एटीएम कम डेबिट कार्ड मिलेगा और इसमें एक वर्ष में यानी कि वन ईयर में एटलीस्ट इसमें वन लाख रुपीज से ज़्यादा पैसे नहीं जमा करना है, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज से ज़्यादा बैलेंस ना शो करें और एक बार में मैक्सिमम टेन थाउजेंड रुपीज ही जमा कर सकते हैं इस basic saving bank deposit account से। तो इन प्रकार के अकाउंट से भारत में कहने की एटीएम कम डेबिट कार्ड जैसी चीज़ों की शुरुआत होगी। लेकिन जैसे जैसे सरकार आगे बढ़ी जाकर के वर्ष 2014 की बात है, 14 की बात है क्लास ये, भारत में प्रधानमंत्री जनधन योजना, भारत में पीएमजेडीवाई अकाउंट यानी कि एक समय जिस टाइम पर 28 अगस्त हुआ करता था, जनधन अकाउंट यानी कि सरकार ने, नरेंद्र मोदी जी की सरकार जी ने, यानी कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने पीएमजेडीवाई स्कीम को लॉन्च किया था 28 अगस्त 2014 को। इसमें भी क्या किया गया, इनको, इनमें जो अकाउंट लोग खोल रहे थे इनको बोला गया था जनधन अकाउंट, इनको बोला गया क्लास ये जनधन अकाउंट, जनधन अकाउंट है ना, जनधन अकाउंट बोला गया। तो जनधन अकाउंट का मतलब वही था जो बीएसबीडीए का मतलब होता है, मतलब कहीं ना कहीं भारत में बैंकिंग सर्विस को और आगे प्रमोट किया गया, भारत के हर वर्ग का लोग फिलहाल बैंकिंग फैसिलिटी से अलग ना रहे, वो बैंकिंग फैसिलिटी को अवेल कर सके, इसलिए ये सारे रिफॉर्म किए गए जनधन अकाउंट के रिगार्ड। मैं आपको बता दूं कि इसी टाइम पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो इंडिया का लार्जेस्ट लेंडर है, इसने वन डे में 1.5 करोड़ अकाउंट्स को ओपन करके एक मिसाल बनाई थी एक दिन में, यानी कि एक दिन में डेढ़ करोड़ अकाउंट ओपन करने का जो रिकॉर्ड रहा जाकर के वो एसबीआई का था उसी टाइम पर। तो ऐसे करके भारत में वित्तीय समावेशन की जो मुहिम थी जिसमें से लोगों को बैंकिंग फैसिलिटी से जोड़ा गया, कम से कम कीमत में यानी कि कम से कम कॉस्ट में ज़्यादा से ज़्यादा बैंकिंग फैसिलिटी प्रोवाइड करने के लिए वित्तीय समावेशन जैसी चीज़ को मुहिम किया गया। और इस बीच में मैं आपको बता दूं ऐसे कई सारे पॉइंट्स रह जा करके, चाहे वो आपका एसएसजी हो, इसको स्वयं सहायता समूह कहते हैं, इससे भी वित्तीय समावेशन को ही प्रमोट करने का मेन मुद्दा है स्वयं सहायता समूह के रिगार्ड, क्योंकि सरकार का बहुत इंपॉर्टेंट ये मुहिम है ग्रामीण तबके में, में लोग को अपनी लाइफ स्टाइल को बेटर करने के लिए, उनको माइक्रो फाइनेंस देने के लिए, उनको उद्यम से जोड़ने के लिए स्वयं सहायता समूह का बहुत ही पूर्ण रोल है, है ना। एक ऐसे डेटा में ऐसा बताया गया कि लगभग नौ करोड़, नौ करोड़ आपके स्वयं सहायता समूह बने हुए ऐसे पॉपुलेशन जो भी भारत की है, एटलीस्ट नाइन करोड़ स्वयं सहायता समूह बनाए गए, इसमें से कई सारे लोगों के अकाउंट्स ओपन है इसमें। फिलहाल मुहिम करते हैं, यानी आप अपनी बातों को बढ़ाते हैं और बढ़ते हैं Payment Bank और Small Finance Bank की तरफ। समय हो रहा था उस टाइम पर दिसंबर 2014 का समय था, जिस टाइम पर भारत में ऐसा थिंक टैंक किया गया। एक्चुअली उस टाइम पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के जो गवर्नर साहब थे वो श्री रघुराम गोविंद राजन थे। He was a veteran and prominent economist presently and later. वो बहुत ही महान ऐसे इकोनॉमिस्ट हैं जिन्होंने भारत में बैंकिंग में भी उन्होंने रिफॉर्म किए कई सारे। उस टाइम पे क्लास क्या हुआ था कि 2000 अगर मैं 14 की बात करें, 14 की बात करता हूँ अगर, तो भारत में निजी बैंकों के बारे में भी उस टाइम पर कुछ प्रमुख दो निजी बैंकों को लाइसेंस देने की प्रक्रिया चल रही थी, जिसमें से आपका बंधन बैंक था और आईडीएफसी फर्स्ट बैंक था। उन बैंकों को भी आगे बनाया गया, आगे स्टैब्लिश किया गया, वो भी आज के समय में मोस्ट सक्सेसफुल बैंकों की लिस्ट में धीरे जा ही रही हैं। लेकिन इस टाइम पे क्लास क्या किया गया था, दिसंबर का समय था, दिसंबर 2014 का समय था। Nachiket Mor committee, Nachiket Mor committee, Nachiket Mor committee ने रिकमेंडेशन किया, इन्होंने रिकमेंडेशन किया, इन्होंने रिकमेंडेशन किया to payment bank, to set up a payment bank. तो मैं आपको जैसे बता रहा हूँ सारी चीज़ें, उसको नोट करते रहिएगा अच्छे से बच्चों। तो Payment Bank का फॉर्मेशन कौन सी कमेटी को बताया गया था, तो वो कमेटी क्लास है Nachiket Mor committee. Nachiket Mor committee ने रिकमेंडेशन किया था भारत में पेमेंट बैंकों के फॉर्मेशन के लिए। एंड इसके अलावा अगर देखते हैं क्लास, ये जो वाइब्रेंट गाइडलाइन है, वाइब्रेंट जो गाइडलाइंस थी ऑन Payment Bank, पेमेंट बैंकों के संबंध में जो वाइब्रेंट गाइडलाइंस थी, ठीक है, वाइब्रेंट जो गाइडलाइंस थी, वाइब्रेंट गाइडलाइंस थी पेमेंट बैंकों के लिए, it was launch, यानी कि इन इन गाइडलाइंस को लॉन्च किया गया था। This guideline was launch by, launch by the central bank of the country, यानी कि आरबीआई। आरबीआई ने इनकी गाइडलाइंस को लॉन्च किया था और ये गाइडलाइंस जो थी वो क्लास प्रभावी थी आपकी अक्टूबर 2016 से, यानी कि जो पेमेंट बैंकों की जो गाइडलाइंस थी वो कब से भारत में इफेक्टिव हुई थी क्लास, अक्टूबर 2016 से प्रभावी की गई थी। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा जाता है कि पेमेंट बैंकों के लिए कौन सी ऐसी कमेटी को बनाया गया था, तो नचिकेत मोर कमेटी का आंसर आएगा। और इन बैंकों को भी कहने की भारत में इसलिए स्टैब्लिश किया गया था, यानी कि इनका जो ऑब्जेक्टिव था स्टैब्लिश करने के लिए, इनका जो मुख्य उद्देश्य था to vibrant, the payment system, vibrate the payment system, यानी कि भारत में पेमेंट सिस्टम को वाइब्रेंट करने के लिए इन बैंकों का फॉर्मेशन किया गया था। मतलब भारत में भुगतान प्रणाली बहुत ईजिली तरीके से हो सके, इसलिए इन बैंकों का गठन किया गया था। और जो भी वित्तीय संस्थान है उन वित्तीय संस्थानों को मौका मिल सके या कोई ऐसी कंपनी को मौका मिल सके जो काफ़ी लंबे समय से बिजनेस सेक्टर से जुड़े हुए हैं, तो ये मौका मिल सके कि वो Payment Bank का लाइसेंस ले सके और एज ए बैंक के रूप में काम कर सके। तो इन गाइडलाइंस में क्या कुछ इंपॉर्टेंस थी, क्या गाइडलाइंस में बताया गया था, वो सारी गाइडलाइंस की चर्चा करते हैं हम लोग। देखते हैं कि कौन-कौन सी गाइडलाइंस हैं इसमें। तो समझते क्लास यहाँ पर कि जो गाइडलाइंस हैं, guidelines under payment bank, payments bank जो होती हैं क्लास, क्या कुछ गाइडलाइंस हैं ये जानने की कोशिश करते हैं, क्या इनकी गाइडलाइंस हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ क्लास की जो प्रमोटर्स होंगे इसमें, आप ये जानते हैं कि क्या होता है promoters, what is meaning about the promoters. Actually promoters are a group of companies, ये ग्रुप ऑफ द कंपनीज भी हो सकते हैं या इंडिविजुअल्स भी हो सकते हैं। जो प्रमोटर्स मतलब हो जाएगा एक प्रकार से जो कैपिटल को इन्फ्यूज करेंगे, कैपिटल इन्फ्यूज कहलाएँगे। They infuse the capital, they infuse the capital to set up a financial institute. मतलब जो इंसान पैसा लगा दे या जो कंपनी पैसा लगा दे और लाइसेंस ले ले रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से कि मुझे Payment Bank का लाइसेंस चाहिए, लेकिन वह आरबीआई की गाइडलाइंस पे खरा उतरे, उसी को ही आरबीआई क्या करेगा, लाइसेंस जारी करेगा। तो लाइसेंस क्या करेगा क्लास, जारी करेगा। तो बच्चों यहाँ करें, याद रख समझ इस बात को कि इनकी लाइसेंस को प्राप्त करने के लिए जो प्रमोटर्स होगा, जो कैपिटल को इन्फ्यूज करेगा, यानी कि कैपिटल को इन्फ्यूज करने का मतलब हो जाएगा जो पूंजी लगाएगा, पूंजी को लगाएगा, कैपिटल का क्रिएशन करवाएगा किसी बैंक के लाइसेंस लेने के लिए, उसके लिए जो प्रमोटर्स होगा, प्रमोटर्स क्लास हो सकते हैं, कोई एनबीएफसी हो सकता है, नॉन बैंक फाइनेंशियल कंपनीज जो हो सकती हैं। एनबीएफसी का मतलब एक ऐसी कंपनियाँ जो गैर वित्तीय बैंकिंग संस्थान कहलाएँगे, यानी कि ऐसी कंपनी जो, अ, बैंक नहीं है, ऐसे संस्थान जो बैंक नहीं है लेकिन वित्त के संबंध में कामकाज कराते हैं, मार्केट में डीलिंग करते हैं और मार्केट को क्रिएट करते हैं, but they are registered with the Reserve Bank of India. इनका जो, अ, लाइसेंस होगा, इनका जो रजिस्ट्रेशन होगा वो आरबीआई से संबंधित होगा, ठीक है, आरबीआई से इनका रजिस्ट्रेशन होगा। And they are, uh, comes under the Companies Act 1956, ये कंपनी अधिनियम के थ्रू भी इनको रजिस्टर होना पड़ेगा 1956 और कंपनी एक्ट 2013, है ना, ये चीज़ है। तो एनबीएफसी हो सकते हैं या कोई भी सुपरमार्केट।
चेन भी इसमें हो सकती है, मतलब जैसे कि आपका बिग बाजार हुआ, रिलायंस स्मार्ट पॉइंट हुआ, ठीक है ना, या बिग बास्केट, ऐसे सुपर मार्केट चेन भी हो सकते हैं, है ना, ये चीज़ हुई। तो ऐसे यानी कि एक ऐसे वित्तीय संस्थान के रूप में भी हो सकते हैं जो सुपर मार्केट चेन हो, ठीक है ना, ये चीज़ याद रखिएगा। जैसे पीवीआर सिनेमा, ये भी इसकी कई सारी चेन है पूरे हिंदुस्तान में, बिग बाजार हुआ, रिलायंस स्मार्ट पॉइंट हुआ, ठीक है, ऐसे कई सारी सुपर मार्केट्स, टॉपर स्टॉप एक्सेट्रा। इसके अलावा एनबीएफसी हो गया, and also mobile telecom companies, mobile telecom companies, यानी कि भारत में जो प्रमुख रूप से मोबाइल टेलीकॉम कंपनीज हैं वो भी इसमें लाइसेंस ले सकती हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से। They got licence from RBI. जैसे कि आपको मालूम है कि जियो Payment Bank है वर्तमान में, उसने भी लाइसेंस लिया। इंडिया की लीडिंग जो कंपनी है रिलायंस इंडस्ट्रीज का एक पार्ट है जियो, एक ब्रांड है अपने आप में। तो मोबाइल टेलीकॉम, टेलीकॉम कंपनीज हुई। एयरटेल Payment Bank है ना, एयरटेल भी एक मोबाइल टेलीकॉम कंपनीज है, तो ये टेलीकॉम कंपनीज भी लाइसेंस ले सकती हैं। एंड इसके अलावा any schedule commercial bank, any SCBs, कोई भी शेड्यूल कमर्शियल बैंक, एससीबीज का मतलब बच्चों याद रखिएगा, एससीबीज का मतलब होता है schedule commercial bank, commercial bank यानी कि कोई भी शेड्यूल कमर्शियल बैंक भी लाइसेंस ले सकती है, कैपिटल को इन्फ्यूज कर सकती है। और इसके लिए क्लास एक section, section 19 subsection 2 of the banking regulation act है ना, देखिए बच्चों बैंकिंग का एक रेगुलेशन एक्ट है, है ना, बैंकिंग का एक रेगुलेशन एक्ट है जो 1949 का लाएगा। मैं इस लिख दे रहा हूँ यहाँ पे, थोड़ा जगह कम थी। सेक्शन 19 सबसेक्शन 2 के अंतर्गत बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट उन्नीस सौ उनचास के अंतर्गत कोई भी शेड्यूल कमर्शियल बैंक लाइसेंस ले सकती है फिलहाल Payment Bank रिगार्डिंग। तो ये इसमें फिलहाल प्रमोटर्स होंगे, ग्रुप ऑफ प्रमोटर्स, इनको हम ये भी लिख सकते हैं कि ग्रुप ऑफ प्रमोटर्स भी इसमें लिख सकते हैं, ग्रुप ऑफ प्रमोटर्स टू, है ना। Many peoples they are connecting to create the capital, they, they also infuse the capital, वो कैपिटल को इन्फ्यूज कर सकते हैं। नाउ इसके बाद हम देखते हैं क्लास की जो कैपिटल रिक्वायरमेंट होगी Payment Bank के लिए, capital required for payment bank है ना, पेमेंट बैंकों के लिए कितनी पूंजी की जरूरत पड़।